तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे एक और नई वीडियो के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मेरे पास ये दो फ़ोन हैं। एक है ये Realme 7 Pro, जैसे कि आप सभी को पता है लेजेंडरी फ़ोन है, और दूसरा इसी का ही एक सक्सेसर जिसे हम कह सकते हैं वो है Realme 8 Pro। Detail में आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। देखो ये है Realme 8 Pro version Realme UI 2.0 चल रहा है। लेटेस्ट सॉफ्टवेयर Update है इसके अंदर, जिसके अंदर हमें रैम एक्सपेंशन तक का फीचर मिलता है और सेम टू सेम है Realme 7 Pro के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हो Realme UI 2.0 Android 11 चल रहा है। तो ये वीडियो मैं बना किस लिए रहा हूँ, किस टॉपिक पे बना रहा हूँ, तो आपको ऑलरेडी पता होगा। उनके अंदर Realme ui 3.0 का अर्ली एक्सेस जो है बहुत जल्दी आने वाला है, वो मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। देखो दिसंबर 2021 में Realme 8 Pro के अंदर अर्ली एक्सेस रोल आउट होना स्टार्ट होगा और उसके बाद क्वार्टर फर्स्ट 2022 में Realme 7 Pro के अंदर आ जाएगा। तो हमारे पास दोनों ही डिवाइसेस हैं टेस्ट करने के लिए, तो काफ़ी बढ़िया चीज़ है। तो Realme ui 3.0 से रिलेटेड अभी आने वाले टाइम में और बहुत तगड़ी तगड़ी वीडियोस आने वाली हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लो। इसका जो इन्विटेशन लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर सबसे पहला लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन कर लेना, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है वो बातें यहाँ पर इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर होती रहती हैं। तो आज की वीडियो रहने वाली है वो है AOD customisation से रिलेटेड कि भाई इन फोन्स के अंदर क्या हमें Always on display customisation देखने को मिलेगी, क्योंकि इनके अंदर हमें एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है। यहाँ पर मैं उसका भी आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ। जैसे हम Always on display करते हैं तो यहाँ पर देखो Always on display का ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है Realme 7 Pro के अंदर। करें Realme 8 Pro की, तो यहाँ पर इसके अंदर भी हमें Always on display का जो ऑप्शन है वो देखने को मिलता है, वो भी मैं आपको यहाँ पर एक बार दिखा देता हूँ। दोनों के अंदर हमें यहाँ पर Always on display तो देखने को मिलता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमें यहाँ पर कोई भी कस्टमाइजेशन का ऑप्शन दोनों के अंदर फिलहाल तो नहीं देखने को मिल रहा है। 3.0 के Update के बाद हमें देखने को मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो Realme ui 3.0 के अंदर ये काफ़ी नए नए फीचर्स आने वाले हैं। जैसे यहाँ पर ओमोजी भी है और ये एप्पल वाला फीचर है, उसके बाद कस्टमाइज वाला है। ये जो मेन है ये है truly yours with sketchpad always on display, यहाँ पर आप देख सकते हो, जिसे हम कुछ इस तरीके से कस्टमाइज कर सकते हैं। क्या Realme 7 Pro के अंदर आएगा, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, बट यहाँ पर ये वीडियो बनाने का मेरा एक और रीज़न है जो काफ़ी तगड़ा पॉइंट यहाँ पर आप सभी के सामने निकल कर आएगा, वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये इसका इस वेबसाइट का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। ये लाइन आप पढ़ के खुद आप अंदाज़ा लगाना कि इसका क्या मतलब है और ये ब्रांड क्या कहना चाह रहा है। पर रिमार्क्स में अगर हम जाते हैं तो यहाँ पर तीन पॉइंट्स दिए हुए हैं। नंबर वन तो है Omoji will continue to update in Realme UI 3.0 and it only support certain model. For more information please stay tune for Realme community. उसके बाद है only Realme GT Master Edition and Realme GT support the PC connection function temporarily. In addition, more Realme smartphone will support this function in future. For more information, uh, subsequent model adaptation, please refer the official PC Connect website. ये कह रहे हैं यहाँ पर। उसके बाद नंबर तीन पॉइंट आप देखो, due to hardware differences the always on display feature is only available on certain OLED models यहाँ पर आप एक चीज़ देखो, सर्टन ओलेड मॉडल्स लिखा हुआ है यहाँ पर, ना ही इन्होंने यहाँ पर कोई सुपर एमोलेड लिखा है, ना ही यहाँ पर कुछ और लिखा है। और यहाँ पर ये भी कह रहे हैं कि भाई हार्डवेयर डिफरेंसेस, इसका मतलब यहाँ पर दो टाइप से निकलते हैं। एक तो ये कि भाई रियलमी के काफ़ी सारे फ़ोन्स आते हैं जो आईपीएस पैनल के साथ आते हैं, तो वो पॉइंट यहाँ पर इन्होंने कवर अप कर दिया है। लेकिन यहाँ पर Realme 7 Pro, 8Pro, realme X7, इन फ़ोन्स का क्या जिनके अंदर हमें सुपर एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है ऑन पेपर, बट इसके अंदर हमें Always on display Customisation नहीं देखने को मिलता, इवन ब्लैक एंड वाइट भी नहीं मिलता। ओप्पो या वीवो के अंदर एटलीस्ट हमें इतना तो मिल जाता है। दोस्तों ये लाइन पढ़ के मेरे हिसाब से तो भाई यही निकल कर आता है कि Realme ui 3.0 के अंदर भी हमें Always on display Customisation से रिलेटेड कुछ खास प्रोग्रेस हमें इन फोन्स के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। I know ये बहुत डिसअपॉइंटिंग है सुनना आप सभी के लिए as a Realme user, as a Realme 7 Pro, Realme 8Pro, realme X7 user, but क्या कर सकते हैं, ये लाइन पढ़ के जो रियलिटी निकल कर आ रही है वो तो यही है। बाकी आने वाले एक से डेढ़ महीने में सब कुछ क्लियर हो जाएगा। स्टे ट्यून, Realme 8Pro के अंदर 3.0 का सबसे पहला जो है रोल आउट होगा बीटा, तो उसके लिए कनेक्टेड रहो चैनल पे। तो जैसे ही अपडेट आएगा मैं आप सभी के साथ शेयर कर दूंगा। तो ये थी एक quick information video. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अच्छी लगी तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना।